Hello friends, my name is Samran Riyaz. I am from PCCP division Resonance. हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे। हमारे चैप्टर का नाम है environment and pollution. हमने बहुत सारे चैप्टर्स कवर कर लिए। बेसिकली आपने पढ़ाई करना स्टार्ट कर दिया होगा, ठीक है। तो बेसिकली हमारा चैप्टर क्या है? Environment and pollution. जो हमारे डे टू डे में हमारे आसपास जो भी चीज़ें हैं, जो पॉल्यूशन है, हम सुबह गाड़ी से जाते हैं, पॉल्यूशन, बहुत सारी गाड़ियाँ पॉल्यूटे पॉल्यूशन करती है, environment पर उसका इफेक्ट होता है। वही हमारा चैप्टर है बेसिकली कि अर्थ पे क्या हो रहा है, ओजोन लेयर डिस्ट्रॉय हो रही है और उसकी वजह से क्या मतलब क्या हो रहा है, डायरेक्ट सन की रेज हमें इफेक्ट कर रही है और गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है। तो बेसिकली क्या रीज़न है ओजोन लेयर के ख़त्म होने का, ओजोन लेयर में छेद होने का, छोटे छोटे जब छोटे छोटे डॉट्स हो जाते हैं तो ये पॉल्यूशन उसका रीज़न है, ठीक है। तो हम देखेंगे हमारा जो चैप्टर का नाम है उससे स्टार्ट करते हैं, environment and pollution. सबसे पहले Introduction की बात करते हैं। Whatever surrounds earth is a part of the environment. जो भी हमारे आसपास है, बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया, जो भी हमारे आसपास है, जो भी हम देख रहे हैं, सुबह मौसम कैसा होता है, आसपास पेड़ पौधे हैं, पॉल्यूशन है, गाड़ियाँ जा रही है, सब कुछ है, environment में चेंज हो रहा है, क्लाइमेट में चेंज हो रहा है, वेदर में चेंज हो रहा है, सारी चीज़ें क्या है, वो environment का पार्ट है। जो आसपास हमारे हो रही है डे टू डे, मॉर्निंग से लेके इवनिंग तक जो भी चीज़ हो रही है वो हमारे environment का पार्ट है। जो अगर हम गार्डन में जाते हैं तो वो भी environment है, हम घर पर रहते हैं, घर पर आसपास देख रहे हैं हम गार्डन है या फिर बेसिकली हम बैठे हुए हैं, जो भी हमारे आसपास जो भी हो रहा है वो बेसिकली क्या है, जो सारी चीज़ें हैं वो क्या है, environment का पार्ट है। Okay, human beings affect the environment more than any living beings on the planet. Basically जो भी लिविंग बीइंग है, बेसिकली क्या, एनिमल, प्लांट और एनिमल, प्लांट एंड कौन, ह्यूमन बीइंग जो भी है वो उसमें से सबसे ज़्यादा कौन इफेक्ट कर रहा है, कौन पॉल्यूट कर रहा है, किसकी वजह से पॉल्यूट हो रहा है environment, हम ह्यूमन बीइंग की वजह से पॉल्यूट हो रहा है। जो इस प्लानट में लिविंग बींग्स हैं उसमें से कौन, एनिमल्स थोड़ी ना पॉल्यूशन कर रहे हैं, एनिमल्स थोड़ी ना जाके गाड़ी चला रहे हैं, उनकी गाड़ी से पॉल्यूशन हो रहा है, या फिर कोई भी ऐसे फैक्ट्रीज वगैरह यूज़ करें, फैक्ट्रीज में से केमिकल्स वगैरह पॉल्यूशन जो एयर पॉल्यूट कर रहे हैं, सब कुछ हम कर रहे हैं ना, एनिमल्स नहीं कर रहे। तो बेसिकली इस प्लानट में हमारे अर्थ पे जो भी पॉल्यूशन कर रहा है वो कौन कर रहा है, हम लोग, मतलब कि human being. Okay, these activities sometimes prove harmful both to the humans as well as earth. Basically इसकी वजह से क्या, बेसिकली ये जो एक्टिविटीज़ हो रही है ये हमारे लिए भी हार्मफुल है, प्लस हमारी अर्थ के लिए भी हार्मफुल है। जैसे मैं बता रही हूँ, ओजोन लेयर क्या हो रही है, डस्ट हो रही है, ख़त्म होती जा रही है, जो परत है ना उसकी कुछ छोटे छोटे पार्ट्स, मतलब छोटे छोटे उसमें छेद होते जा रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, डायरेक्ट सन की रेज कहाँ पहुँच रही है? अर्थ पे पहुँच रही है, उसकी वजह से गर्मी का लेवल बहुत बढ़ रहा है। ठीक है, आपने देखा होगा कि ना अपन अभी ऐसी गर्मी होती जा रही है कि गर्मी के टाइम पे हम बाहर नहीं निकल सकते, बहुत तेज धूप लगती है। ठीक है, क्यों हो रहा है? क्योंकि पॉल्यूशन की वजह से जो वो ओजोन लेयर ना, वो उसमें छोटे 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 धीरे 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 करके छोटे छोटे मतलब बड़ा बड़ा छेद होता जा रहा है। ठीक है, let us see how it's happen. हम देखते हैं कैसे होता है सब। सबसे पहले हम ENVIRONMENT की बात करते हैं। बेसिकली ENVIRONMENT होता क्या है? Environment can be defined as the external surrounding in which human being, plants and animals live and life and are influenced by its development and behavior. जो भी एक्सटर्नल सराउंडिंग है, जिसमें क्या क्या प्लांट, एनिमल्स, ह्यूमन बीइंग, ठीक है, उसकी वजह से जो भी चीज़ें हो रही है, जो हमारे सराउंडिंग्स में जो एक्सटर्नल चीज़, एक्सटर्नल प्रेजेंट है, जो डेवलपमेंट और बिहेवियर, मतलब जो डेवलप हो रहा है, जो बिहेवियर, जिसकी हमारे बिहेवियर से जो चेंजेस हो रहे हैं, वो क्या है? हमारा ENVIRONMENT है। नेक्स्ट हम बात करते हैं environmental pollution. बेसिकली ENVIRONMENT की बात हो गई, अब देखते हैं कि वो environment pollution कैसे हो रहा है, मतलब हमारे ENVIRONMENT को पॉल्यूट कैसे किया जा रहा है। Okay, environmental pollution can be defined as an undesirable development in physical, chemical and biological features of air, land and water. Environment pollution क्या होता है? बेसिकली जो अनडिजायरेबल, मतलब जिसकी नीड नहीं, डिजायर नहीं है, उसकी वजह से जो हमारी अर्थ पे फिजिकल, बायोलॉजिकल, केमिकल जो चेंजेस हो रहे हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारे ENVIRONMENT इफेक्ट हो रहा है, वो क्या है? environmental pollution है। ठीक है, जिसकी वजह से जो एयर है वो भी पॉल्यूट हो रही है। क्यों? क्योंकि अगर गाड़ी से गंदा धुआँ निकलेगा, स्मोकिंग निकलेगी, तो क्या होगा, वो एयर को पॉल्यूट करेगी। हमने देखा होगा ना कि मॉर्निंग में हम निकल के जा रहे हैं, ठीक है, हमारे आगे एक गाड़ी जा रही है, उसमें से बहुत तेज धुआँ निकला है, तो पॉल्यूशन लगता है ना ऐसे कि मॉर्निंग में भी ऐसा फील होता है कि क्या पॉल्यूटेड एयर है, मतलब हवा अच्छी चल रही है लेकिन सडनली सामने से एक गाड़ी जा रही है, उसमें से वो क्या है, धुआँ निकल रहा है, तो क्या हो रहा है, पॉल्यूट हो रही है, तो वो अच्छी हवा भी हमें बेकार लगने लग जाती है। ठीक है, ये क्या हो रहा है, एयर पॉल्यूशन हो रहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लैंड पॉल्यूशन। दैट मीन्स कि अगर हम कहीं पे क्या कर रहे हैं, कचरा कर रहे हैं, कचरा होने के बाद वो वाला एरिया कौन सा है, पॉल्यूट हो रहा है, उसकी वजह से क्या आसपास का एरिया पूरा खराब हो जाता है। प्लस अगर हम डिगिंग करते हैं, दैट मीन्स कि अगर हम क्या करते हैं, सॉइल डिग करते हैं, दैट मीन्स अगर हम माइंस वगैरह की डिगिंग करते हैं तो वहाँ वो लैंड पॉल्यूट हो जाती है, उसके बाद वो गड्ढे हो जाता है ना, वापस वो भराई में नहीं आता है। बेसिकली क्या होता है, वहाँ वो वाली लैंड माइनिंग के बाद क्या हो गई, वो पॉल्यूट हो गई, वो यूजलेस हो गई। नेक्स्ट वाटर। वाटर में क्या होता है कि बेसिकली इंडस्ट्रीज जो होती है, जो अपने केमिकल फर्टिलाइजर, मतलब कि अपना जो वेस्टेज है वो कहाँ पे ड्रेनेज करती है, डायरेक्ट सीज या फिर ओशियंस या बेसिकली वाटर बॉडीज में अपना डायरेक्ट ड्रेनेज पहुंचाती है। तो उसकी वजह से क्या हो रहा है, जो अच्छा पानी है वो भी क्या हो रहा है, पॉल्यूट हो रहा है। तो ये तीन बेसिकली क्या है, air pollution, land pollution और वाटर पॉल्यूशन, जिस किसकी वजह से हो रहा है, हमारी वजह से हो रहा है, जो हमारे सराउंडिंग में मतलब अनडिजायरेबल, जिसकी नीड नहीं है। हम चाहें तो कुछ और भी तरीका निकाल सकते हैं, लेकिन बेसिकली हम कर रहे हैं ऐसी चीज़ जिसकी नीड नहीं है, फिर भी हम कर रहे हैं और पॉल्यूट कर रहे हैं, तो ये क्या है, हमारा environmental pollution है।
Pollution take place by external, sorry, pollution takes place by natural as well as human activities. Natural भी होता है और ह्यूमन मेड भी होता है। नेचुरल कैसे हुआ बेटा? नेचुरल ऐसे हुआ दैट मीन्स कि कहीं पे जो हम बात कर सकते हैं गड्ढे हो रहे हैं, गड्ढे हो रहे हैं तो लैंड खराब हो गया वहाँ का, ठीक। तो बेसिकली ये क्या है, POLLUTION तो नहीं माना जाएगा, लेकिन हम एग्जाम्पल दे सकते हैं कि वहाँ पे क्या पानी भर रहा है, ठीक है, गड्ढे हो गए नेचुरली, ठीक है, बारिश की वजह से क्या हो रहा है, गड्ढे हो गए, ठीक है, वो डेप्थ नहीं हो गया, लेकिन उसके अंदर गंदा पानी भरता जा रहा है, हो गया, भर गया, गंदा पानी भर गया, उसमें क्या हो रहा है, मच्छर हो रहे हैं बहुत सारे, और वो पानी इतना गंदा होता है कि उसकी वजह से क्या है, बहुत सारे जो छोटे छोटे ना इंसेक्ट्स या फिर छोटे छोटे ना, मतलब आप ये समझो कि अजीब अजीब से इंसेक्ट्स या कोई हार्मफुल छोटे छोटे इंसेक्ट्स डेवलप हो रहे हैं, और उसकी वजह से क्या है, पूरा ENVIRONMENT, पूरा आसपास का एरिया क्या है, खराब हो रहा है। जैसे गड्ढे आपने भी देखा होगा कि कहीं पे क्या है, ड्रेनेज सिस्टम खराब हो जाता है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, खराब कैसे हुआ कि कहीं पे नॉर्मली की बारिश हुई तो बारिश की वजह से क्या डायरेक्ट बहुत टाइम तक मतलब कच्ची ज़मीन है, ठीक है, तो बारिश की बूंदें क्या करेगी, उस वाली, उस वाली लैंड को और ख़राब कर देगी, जिसकी वजह से क्या गड्ढा हो जाता है, गड्ढा होते ही पानी भरेगा, पानी होगा भरेगा तो उसके बाद क्या होगा, उसमें कीड़े आएंगे, कीड़े आएंगे, मच्छर आएंगे, उसकी वजह से क्या POLLUTION होगा। आपको अजीब सा लगता है ना कि गड्ढे के पास आप खड़े रह सकते हो क्या? नहीं ना, वो POLLUTION ही तो है जो बेसिकली जो क्या कर रहा है, जो ENVIRONMENT को अफेक्ट कर रहा है, ENVIRONMENT को पॉल्यूट कर रहा है, अच्छी हवा को खराब हवा में कन्वर्ट कर रहा है, ठीक है। एक अच्छे से ENVIRONMENT को जो हमारे सराउंडिंग में ग्रीन एरियाज रहना चाहिए, उसकी जगह हम क्या देख रहे हैं कि वो नेचुरल फॉर्म में क्या हो रहा है, खराब हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो गड्ढा में गंदा पानी भरा हुआ है, ठीक है। नेचुरल होता है और ह्यूमन मेड तो हमने बात कर ही ली है कि जैसे हम इंडस्ट्रीज़ की बात कर रहे हैं या फिर माइनिंग सिस्टम की बात करें या फिर जो हमारी गाड़ियों से जो स्मोक निकलता है वो उसकी बात कर रहे हैं, वो क्या है, ह्यूमन मेड, ह्यूमन, ह्यूमन की एक्टिविटी से हो रहा है। The agent of POLLUTION और substances that causes POLLUTION are called pollutant. जो एजेंट है, the agent of POLLUTION और substances that cause POLLUTION are called pollutant. इसे क्या बोलते हैं, पॉल्यूटेंट, जो POLLUTION कर रहा है, ठीक है। The problems related to event exist in development as well as developing countries. और ये सारी चीज़ें कहाँ पे हो रही है, जो डेवलप कंट्रीज है वहाँ पे भी हो रही है, और जो डेवलपिंग कंट्रीज है, डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज दोनों जगह पे हो रही है, दोनों कंट्रीज में ये चीज़ें कंटिन्यू हो रही है, मतलब POLLUTION हो रहा है हर जगह की, हर कंट्री की यही प्रॉब्लम है, ठीक है। This problem is gradually increasing day by day since the beginning of industrial revolution. सबसे मेन चीज़, ये चीज़ डे बाय डे इंक्रीज हो रही है, डे बाय डे इस चीज़ का इंक्रीमेंट हो रहा है। क्यों हो रहा है? क्योंकि इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आने के बाद, मतलब बहुत सारी इंडस्ट्रीज आने के बाद पूरे ENVIRONMENT को वो अफेक्ट कर रही है, हर तरीके से अफेक्ट कर रही है। बेसिकली देखो, एक फैक्ट्री है, एक इंडस्ट्रीज है, तो उसमें से हवा में क्या जाएंगे, जो हार्मफुल गैसेस है वो भी उसकी चिमनी से बाहर जाएगी, तो किसको इन्फेक्ट करेगी, जो आसपास का एरिया, मतलब कि जो हवा है, जो एयर है, उसको भी पॉल्यूट करेगी। प्लस उसमें से जो केमिकल्स निकल रहे हैं वो किसमें ड्रेनेज हो रहे हैं, वो वाटर बॉडी में ड्रेनेज हो रहे हैं, तो उसकी वजह से क्या वाटर भी अफेक्ट हो रहा है। तो that means कि जब से ये इंडस्ट्रीज आई हैं तब से POLLUTION इंक्रीज होता जा रहा है। इंडस्ट्रीज आपने देखी होगी धीरे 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 इंडस्ट्रीज धीरे धीरे डेवलप होती जा रही है। हर जगह पे बड़ी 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 फैक्ट्रीज हैं, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज हैं, तो उसकी वजह से क्या है, बहुत सारे POLLUTION, बहुत सारी, मतलब जो हमने देखे ना land pollution, air pollution, water pollution, सारी चीज़ें हो रही है। तो बेसिकली किस क्या रीज़न है, इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन सबसे मेन रीज़न है इस चीज़ का, जो हर डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ में डे बाय डे इंक्रीज होता जा रहा है। तो ये बेसिक रीज़न है किस चीज़ का, ENVIRONMENT POLLUTION का। ठीक है, आज हमने इस चैप्टर की स्टार्टिंग करी है। बेसिकली हमने देखा है कि क्या है ENVIRONMENT के बारे में, ENVIRONMENT POLLUTION के बारे में बेसिकली। तो ये सारी चीज़ें आपके ENVIRONMENT से रिलेटेड है। तो मैं सिर्फ इतना सा बोलना चाहूँगी आपको इस वीडियो के एंड में कि नेक्स्ट हम इस वीडियो के बाद, मतलब इस वीडियो को कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अब यहाँ पे हम सिर्फ एक चीज़ का प्रिकॉशंस ले सकते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, प्लांटिंग करें, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ लगाएं। तो बेसिकली क्या होगा, हमारी जो ओजोन लेयर है, मतलब कि हमारी जो अर्थ है जो गर्म होती जा रही है, किस लिए गर्म हो रही है, हमने क्लाइमेट चैप्टर में देखा था कि हमारी जो अर्थ है वो बर्न होती जा रही है, एक पूरा सन की मतलब ओजोन लेयर डिस्ट्रॉय हो गई है, ठीक है, उसमें छेद होता जा रहा है, तो उसकी वजह से क्या सन की डायरेक्ट रेज उसको अफेक्ट करी। पहले क्या था, एक पैम्पर करे हुई थी, वो पूरा सराउंडिंग में पैम्पर करे हुई थी, वो ENVIRONMENT को पैम्पर करे हुई थी। लेकिन तो अगर हम चाहें तो इस पर कंट्रोल कर सकते हैं, अगर हम चाहें तो इस पर कंट्रोल कर सकते हैं। कैसे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या करें, एक तो पेड़ लगाएं, दूसरी चीज़ अगर हमें ऐसा कर सकते हैं कि अगर हम कहीं पे अपने व्हीकल्स का यूज़ ना करें, that means अगर हमें थोड़ी सी जगह पे ही जाना, थोड़ा सा डिस्टेंस ही कवर करना है, तो हम क्या करें, हमारे व्हीकल्स का यूज़ नहीं करें, उसकी जगह पे हम साइकिल्स का यूज़ कर लें प्लस, या फिर हम पैदल चले जाएं। तो इसकी वजह से थोड़ा सा कुछ percent, point zero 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 one percent ही थोड़ा सा इफेक्ट होगा, मतलब थोड़ा सा कंट्रोल होगा, लेकिन होगा। और धीरे धीरे आपके साथ साथ हम, हमारे साथ साथ और भी लोग ये चीज़ करेंगे तो POLLUTION से कुछ हद तक कंट्रोल किया जा सकता है। प्लस दूसरी चीज़, फैक्ट्रीज़ का जो पानी है उसको भी क्या डायरेक्ट सप्लाई ना करें, कहाँ पे, वाटर बॉडी में, कहीं और उसको लिए एक अलग सा सिस्टम बना लें, जिसकी वजह से क्या होगा, हमारा वाटर POLLUTION भी रुक जाएगा। ठीक है, तो बेसिकली हमारा चैप्टर हमने स्टार्ट किया है, थोड़ा सा टॉपिक कवर किया है, बाकी का टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you so much.